जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हो विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। Rajyoga के राज को जान, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan.
नमस्कार दोस्तों, Omshanti. स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane Aasaan में। दोस्तों, आजकल हम देखते आ रहे हैं कि छोटी या बड़ी कोई ना कोई बीमारी से हर व्यक्ति आज ग्रसित है। कहीं ना कहीं हम सतर्क रहने की ज़रूरत है कि कहीं हम कोई कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं जिसके वजह से कोई बीमारी का कारण बनता जा रहा है। हमें ये भी रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि ऐसी कुछ बीमारियां जिसके बारे में हम बिल्कुल भी अवेयर नहीं हैं, उनमें से एक बीमारी है ओसीडी। आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे, जानेंगे कि किस तरह से इस बीमारी से हम बाहर निकल सकते हैं और लोगों को अवेयर करा सकते हैं। इसके बारे में जानने के लिए आज हमारे साथ हैं Dr. Girish Patel जी। Omshanti भाई जी, welcome to our show.
Omshanti, नमस्कार।
डॉक्टर साहब, हमने पिछले एपिसोड में चर्चा की थी कि किस तरह से ओसीडी ये बीमारी हमारे लिए हानिकारक है। हमने उसके बारे में जाना कि कुछ ऐसे कारण हैं जिनके वजह से ये बीमारी होती है। हमने ये भी जाना कि कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं जिसके थ्रू हम इसे क्योर भी कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
अब मैं जानना चाहती हूँ, क्या कोई और भी टेक्निक्स है जिन्हें हमने पिछले एपिसोड में कवर नहीं किया?
हाँ बिल्कुल, जैसे ना हमने आप देखें पिछले एपिसोड में हम बीच में समय की मर्यादा थी तो हम बीच में रुके थे, वो पूरी एक टेक्निक हम डिस्कस कर रहे थे और बहुत ही पावरफुल ये टेक्निक है कि जिसपे पूरी किताब लिख सकते हैं कि जो है कि रिकॉग्नाइज, सबसे पहले तो ये जरूरी है कि यह अवेयरनेस आए, सतर्कता आए कि भी मुझे तकलीफ है, भाई मैं ज़्यादा ही हाथ धो रहा हूँ, मैं ज़्यादा ही लॉक को चेक कर रहा हूँ या और कोई भी बात, तो शुरुआत में उसे रोको तो रोकना बहुत इजी है।
जी। जी।
तो पहली बात तो रिकॉग्नाइज है ना, फिर कहते री एवेल्युएट, इवेल्युएट जो करते ना फिर से करो कि पहले तो नहीं था अभी कैसे आया, कि और लोग तो नहीं करते मैं कैसे करता हूँ, हमने सारी चर्चा की है इसकी।
करेक्ट। हम्म, हम्म, जी। जी।
फिर तीसरा है री एट्रीब्यूट ना, ऐसे आमतौर पर तो हम ये कहते हैं कि भी दूसरों को दोष नहीं दो।
ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
आप कहीं देखेंगे मेरे लेक्चर्स भी तो हम ये कहते हैं कि भाई खुद जिम्मेवारी लो, दूसरों को जिम्मेवार नहीं ठहराओ।
जी।
परंतु यहाँ पर दूसरों को मतलब व्यक्ति को जिम्मेवार नहीं ठहराना है, हमें अपने ये जो ऑब्सेशन है भाई बार बार हाथ धोना जो भी है, तो उसके लिए अपने ब्रेन के केमिकल्स को जिम्मेवार ठहराओ कि कुछ भी हुआ मेरे ब्रेन के केमिकल डिस्टर्ब हो गए।
ओके।
हमने पूरी चर्चा की है कि एमिगडाला एक फिल्टर है, जो एमिगडाला है वो फिल्टर अभी ठीक से काम नहीं कर रहे कि भाई हजार में से 999 तो उसने एक बार हाथ धोया, ठीक है, वो एमिगडाला बोलता है कि परफेक्ट आपने हाथ धो लिए, लेकिन वो फिल्टर ठीक से काम बोलता है हाथ नहीं धोए, नहीं धोए, पूरा साबुन खत्म कर देगा, है ना, चमड़ी निकल जाएगी, तब तक वो हाथ धोते ही जा रहा है, क्योंकि एमिगडाला बस नहीं बोलता है उसको कि भी अभी नाउ नो इट्स इनफ, तुम्हारे हाथ धुल गए, वो सिग्नल नहीं आता है।
हुँ, हुँ। ओके। हुँ। ओके। कहीं न कहीं कहीं न कहीं एक सैटिस्फैक्शन नहीं आता कि हमें जो कार्य किया है वो पूर्ण किया है।
हाँ, कि मतलब मेरे हाथ धो लिया तो मैंने पैसे गिन लिए, लॉक बंद हो गया या तो गैस बंद हो गया, है ना, ऐसे वो जो भी है।
हुँ, हुँ। करेक्ट। डॉक्टर साहब क्या वो जो वो कार्य करते हैं उसे भूल जाते हैं या मतलब एक बार कर लिया मैंने और मैं भूल गया और फिर दूसरी बार किया मैंने भूल गया, ऐसा नहीं होता?
नहीं, नहीं, नहीं भूलना नहीं, उनको जैसे कि तसल्ली नहीं होती है।
हाँ, सैटिस्फैक्शन नहीं होता।
जैसे भी कई बार कपड़े आजकल ये तो नॉर्मल है, उसे तो ओसीडी नहीं है कि भी कपड़े पहनेंगे मैंने ठीक पहने या नहीं, आईने में दस बार देखेंगे, वो नॉर्मल है कि भी उनको सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ, परंतु ओसीडी में एक्सेसिव ही हो जाता है, खुद भी रियलाइज कर दे कि हमने ज्यादा ही कर दिया।
जी, जी। करेक्ट। हुँ। ओके।
तो उसके लिए जो एट्रीब्यूट करना है, जो कारण देना है, वह अपने ब्रेन के केमिकल्स को दो, अपने को नहीं दो।
करेक्ट।
या जैसे मैंने कहा एमिगडाला को दो कि भाई मेरे एमिगडाला में गड़बड़ है, मैं नॉर्मल हूँ, है ना, वो सिग्नल नहीं दे रहा है मुझे, परंतु मुझे पता है।
हुँ, हुँ। ओके। हुँ, हुँ। जी।
इवन मैं तो पेशेंट को भी बोलता हूँ अभी ये ओसीडी हो गया, एक्सेप्ट करो, और ये पक्का है ना, अभी इस पर नहीं जाओ कि हाथ ठीक से धुले या नहीं, लॉक ठीक से बंद हुआ है या नहीं, पैसे ठीक से गिनती हुई या नहीं, उस पर आपको नहीं जाना है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
आप कुछ नियम बना लो कि दो बार गिनती किए बस, समझो दो बार लॉक को चेक किया इनफ, है ना, एक बार साबुन से हाथ धोए, एक बार पानी डाला बस।
ओके।
अब उसके क्या बोलेंगे विश्लेषण में नहीं जाना है कि ठीक है या नहीं, अभी भी अड़ा कि नहीं, साबुन वहां लगा था उसके जम्स यहाँ लग गए, फिर से गंदा हो गया, वो गड़ वो झंझट में नहीं जाना है, है ना।
हुँ, हुँ, हुँ। <laughs> करेक्ट।
ओसीडी में वो सहारे में वो जाता है व्यक्ति, तो खुद समझता है कि ये सब मैं क्या कर रहा हूँ, है ना, तो भी उसमें हमको नहीं जाना ऐसे, तो, तो उससे भी फायदा होता है।
जी, जी। करेक्ट।
अगर ये पक्का कर लेना, दो बार हाथ धोया इनफ, सेटिस्फेक्शन हो या नहीं हो, मुझे बाहर आना है।
हुँ, हुँ, हुँ।
जैसे ये लोग है ना, वॉशरूम में बहुत टाइम लगाते हैं, तो भी उनको कुछ बोलते कि भैया फिक्स कर दो कि पंद्रह मिनट में स्नान करके बाहर आना है, कुछ भी हो जाए, है ना, इससे ज्यादा ये चीज को नहीं करना है मुझे।
हुँ, हुँ। हुँ। करेक्ट।
अब कुछ लोग, सबको नहीं मिलती, क्योंकि उनको तो अंदर में इतना पावरफुल मैसेज होता है ना, ये चीज हेल्प नहीं करती है।
पर अगर एक डॉक्टर बोल रहा है तो शायद वो चीज़ को तवज्जो देंगे।
हाँ, कि उनको पक्का कराते हो, जो टेक्निक्स भी हमने आगे डिस्कस की है ना, वो जो फायर टेक्निक आदि, उससे भी पक्का कराते कि बस मैं ये मैंने डिसाइड कर लिया है, इतना हुआ अभी लॉस हुआ तो हुआ।
हाँ जी। जी।
सपोज मैं उनको ये बोलता हाथ गंदे रह गए तो रह गए, क्या होगा, बीमार होंगे, इन्फेक्शन होगा, होने दो, वो इजी है।
हुँ। करेक्ट।
कुछ हो गया मुझे, सपोज लूज मोशन हो गया, इसके कारण हाथ गंदे रह गए तो, तो उसको ट्रीट करना इजी है। अब ये जो मैं कर रहा हूँ ना, वो ज्यादा तकलीफ दे रहा है, है ना।
करेक्ट।
तब भी कुछ लोग मान, सब नहीं मान पाते, अगर अंदर में वो पक्का कर ले तो उसको हो सकता है।
<chuckles>
तो इस प्रकार से क्या करना है, रीएट्रीब्यूट करना है।
जी।
अब नेक्स्ट स्टेप ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वह है रीचैनलाइज,
ओके।
कि वह सारी ऊर्जा को आप अब चैनलाइज करो, है ना, अलग जगह पर।
हुँ, हुँ।
फॉर एग्जाम्पल भी कईयों में मैं जो ओसीडी के रूट कॉज पे जाने का ट्राई करता हूँ जब भी थेरेपी करते हैं ना, तो कि जैसे ओसीडी का एक रूट कॉज माना गया, जैसे उसके पर हंड्रेड परसेंट प्रूफ नहीं है।
हुँ, हुँ।
मैंने आगे भी कहा है कि जो साइकोथेरेपी की सारी थियरीज है या तो जो साइकोलॉजी की थियरीज है, उसमें सब लोग एग्री नहीं करते, फिर भी वहाँ कहीं ना कहीं कुछ मिलता है।
हुँ, हुँ। ओके। हुँ।
जैसे फॉर एग्जाम्पल के भी फाउंडिंग फादर है सेगमंड फ्रॉइड, कि जिसको आज आमतौर पर इतना लोग वो तवज्जो नहीं देते उन्होंने जो कहा, परंतु मैं देखता हूँ कि उन्होंने कहा थोड़ा सा एग्जैगरेट हो गया सिर्फ, अदरवाइज उनकी बातें सच भी है।
हुँ, हुँ। ओके।
तो उन्होंने ये कहा है कि ओसीडी के पीछे कारण कहीं यह है कि मैं अशुद्ध हूं,
ओह!
मैं अपवित्र हूं, या तो कहीं गिल्ट कॉम्प्लेक्स है कि मैंने कुछ ये गलती कर दी, है ना।
हुँ। हुँ।
और कहते हो बचपन में भी हो सकता है, बचपन से ही अगर कोई बच्चे में ये डाला गया है कि तू गलत करता है, तुझे नहीं आता है, तू बुरा करता है, है ना, तो अगर वो पहले से उसमें गिल्ट कॉम्प्लेक्स आ गया तो ये भी हो सकता है कि पंद्रह बीस साल वो नॉर्मल रहे और फिर उन्नीस साल का हुआ, बाईस साल का हुआ, कुछ घटना हुई, वो एंग्जाइटी इतनी बढ़ जाएगी और ओसीडी का रूप ले लेगा, है ना।
ओके। जी। हुँ। ओके।
तो अब रीचैनलाइज कहाँ करना है कि मैं पवित्र हूं,
ओके।
है ना। मैं उनको पक्का कराता हूँ अलग अलग रीति से कि भाई मैं शुद्ध हूं, मैं पवित्र हूं।
जी।
को थोड़ा सा उनकी बात को समझ के भी बताते हैं कि भी अगर दुनिया में हजार लोग हैं तो शायद उसमें आपका पचास में नंबर है।
पर दूसरे 950 जो है वो आपसे बुरा करते हैं कुछ, है ना, गलत करते हैं।
ओके। कहीं न कहीं आप उनके सेल्फ एस्टीम को बढ़ाते हैं।
हाँ, एक तो सेल्फ एस्टीम एक बात है ना, और दूसरा ये कि भी तुम शुद्ध हो, है ना, तुम अच्छे हो।
जी। हुँ, हुँ, हुँ।
अभी आपने कहा सेल्फ एस्टीम वह है कि तुम अच्छे हो, वो बात भी ठीक है।
करेक्ट।
यहाँ पर थोड़ा सा वो सेल्फ एस्टीम का हिस्सा है कि तुम पवित्र हो, तुम शुद्ध हो, तुम अशुद्ध नहीं हो, तुमने कोई गलती नहीं की, है ना, तुमने कोई गिल्ट नहीं की।
हुँ। करेक्ट। जी। जी।
ये एक बहुत बड़ा है गिल्ट कॉम्प्लेक्स, वो बहुत सारे प्रॉब्लम कर सकता है, है ना।
करेक्ट।
उनको ये कन्विंस करते हैं कि भाई आज दुनिया में देखो क्या क्या होता है, उसकी कंपैरिजन में आपने शायद कुछ यहाँ उन्नीस बीस किया लेकिन वो कुछ भी नहीं है, है ना।
हुँ, हुँ। करेक्ट।
सो वो गिल्ट को खत्म कर दो, चाहे तो उसके लिए और कुछ करो। समझो कि भी बचपन में कोई कहे कि भी मैंने झूठ बोला,
हुँ, हुँ, हुँ।
तो अभी आपको अंदर में अभी खटकता है, तो उसको ठीक करने के लिए चाहे तो आप लोगों को एजुकेट करो, भी एक लाख लोगों को एजुकेट करो कि भी क्यों झूठ नहीं बोलना है, है ना।
जी। हुँ। जी। करेक्ट।
झूठ बोलेंगे तो कभी ना कभी व्यक्ति फिर पकड़ा जाता है, है ना, मतलब कितनी भी कोशिश करे, है ना, तो वो नहीं करो ऐसे, वो बात है।
पकड़ा जाएगा। बिल्कुल।
हाँ कि
डॉक्टर साहब अ, जितना मैं समझ पाई हूँ इस बीमारी को, कोई भी चीज़ को अगर बार-बार करते हैं रिपिटेटिवली तो वो उनके लिए भी हानिकारक है और उनके उनको ये डिज़ीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है।
हम्म, हम्म, हम्म। है ना कि रीचैनलाइज किया कि भी मैं शुद्ध हूँ, है ना।
हुँ। जी।
और फिर अभी क्या करना है, लास्ट स्टेप है रीगेन,
ओके।
कि ये पक्का करो कि नाउ आई एम नॉर्मल, मैं हर आम व्यक्ति की तरह ही बन गया हूँ।
करेक्ट।
कि मेरे आसपास जो लगे कि भाई मेरी माँ एक ही बार हाथ धोती है, मेरे पिताजी एक बार धोते, मेरे पति एक बार धोते, मेरे डॉक्टर एक बार धोते, बस उतना ही मुझे करना है, है ना।
हुँ। <chuckles> जी।
मैं अभी उनमें से ही एक हूँ, मुझे अपने ब्रेन के केमिकल्स को जो करना है वो करने दो, है ना।
करेक्ट।
मैं वह उसको मानने वाला नहीं हूँ। वो अच्छे से करे ना तो रीगेन कर सकता है, और उसमें फिर Meditation भी हेल्प करता है।
हुँ। करेक्ट।
ये सारे प्रोसेस में अगर वो रेगुलर Meditation करे तो रिकॉग्नाइज करना उस प्रोसेस में एक तो मदद मिलती है, क्योंकि है ना उनकी जो कि सतर्कता बढ़ जाती है, अवेयरनेस बढ़ जाती है, है ना।
करेक्ट। करेक्ट।
फिर ऑटोमेटिकली एक्सेप्ट भी करना, जो मैंने कहा ना कि मैं पवित्र आत्मा हूँ, मैं शुद्ध हूँ, लेकिन उनको तो एक्सेप्ट नहीं होता, कहते मैं तो अशुद्ध हूँ, मेरे जैसा तो बुरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है, है ना, ऐसा कईयों को होता है।
हुँ। हुँ। करेक्ट।
तो जब वो Meditation करता है ना तब ऑटोमेटिक ही आता है कि मैं शुद्ध आत्मा हूँ।
ओके।
हाँ, वो हेल्प करता है। मैंने भी जब Brahmakumaris को 76 में मैंने स्टार्ट किया, तो बस थोड़े समय में समझो 6-7 महीने के बाद मुझे ये इंस्पिरेशन हुआ कि हम औरों को भी सिखाएं, है ना।
हाँ जी। हाँ जी।
तो भी औरों को भी फिर बहनें बोलती थी भी सेंटर पे, अभी आजकल तो भी बहुत विस्तार हो गया, तो वन टू वन नहीं सिखा पाते, साथ में सिखाते, लेकिन उस समय वन टू वन सिखाते थे।
हुँ। ओके।
तो एक बस कंडक्टर मेरे पास आया, है ना?
हाँ जी।
तो उसको मैंने एक योग की बातें बताई, उसने कहा भी कि बहुत शराब पीता है, सारा दिन शराब पीता है, है ना?
हम्म।
और जाता ही नहीं है, है ना? ड्यूटी पे ही नहीं जाता है शायद, तो उसका जॉब भी चला जाएगा, है ना?
ओह! ओके।
मैंने उसको कोर्स कराया, थोड़े दिन आया भी, फिर तो शायद उसका कांटेक्ट टूट गया।
जी।
शायद 3-4 महीने के बाद एक बार मैं बस में जा रहा था, तो फिर वो क-, मैंने उसको पहचाना नहीं, मैंने कहा टिकट, तो कहा साहब आपसे पैसे नहीं लेंगे।
हाँ जी।
<laughs> तो मैंने कहा क्यों?
हुँ।
तो कहते हैं आपको मालूम नहीं है कि भी आपने मुझे वो ब-, बताया था ना, मेरी शराब छूट गई ना।
अच्छा।
वो बस में भी लोग नहीं थे तब ज़्यादा, थोड़े ही लोग थे।
हुँ, हुँ।
तो भी मेरे पास में बैठा और हम चर्चा करने लगे। तो मैंने उसको पूछा कि क्या हेल्प की, तो कहते सर आपने वो सब बोला था ना, मेरे अंदर में एक बात फिट हो गई, मैंने ज़्यादा तो नहीं किया है, वो 7 दिन आपके पास आया, फिर मैंने थोड़ा किया होगा भी, मैं भी अपने व्यवसाय में बहुत बिजी हूँ, मेरी शिफ्ट ड्यूटी होती है, घर की भी बहुत जिम्मेवारियाँ हैं, मैं इतना तो नहीं कर पाता हूँ, लेकिन उन दिनों जो मैंने थोड़ा बहुत किया उससे मेरे अंदर में एक चीज़ बहुत डीप डीप बैठ गई है कि मैं पवित्र आत्मा हूँ।
हुँ। जी।
वो उसने कहा कि मैं पवित्र हूँ तभी शराब को नहीं छू सकता हूँ।
हुँ।
उसने कहा जिस दिन मेरे में ये आ गया कि मैं पवित्र आत्मा हूँ, बस मेरी शराब छूट गई, है ना।
करेक्ट।
मुझे भी आश्चर्य हुआ कि शराब छूटती नहीं है।
करेक्ट। इससे हमने ये सीखा कहीं न कहीं कि एक पॉज़िटिव थॉट से अगर एक स्ट्रॉन्ग पॉज़िटिव थॉट हमारी ज़िंदगी में आ जाए तो हम किसी भी तरह की प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं।
वो कहता है और, और दूसरा ये भी कि भी योग से कैसे आता है, कैसे भी ये ज्ञान में पावर है कि आत्मा में अंदर बैठ गया कि मैं पवित्र हूँ।
करेक्ट। डॉक्टर साहब, जितना मैं इसको समझ पाई हूँ अ, मुझे इतना समझ में आ गया कि अगर एक पॉज़िटिव स्ट्रॉन्ग थॉट हम Meditation के थ्रू अगर डालेंगे, तो उस उससे किसी भी तरह की आप व्यसन से, किसी भी तरह की डिज़ीज़ से आप बाहर निकल सकते हैं, अगर वो स्ट्रॉन्ग पॉज़िटिव थॉट हो तो।
हम्म, हम्म, हाँ,
डॉक्टर साहब, रीगेन की बात आप कर रहे थे, उसके बारे में अगर और कुछ संक्षेप में आप बता सकें।
हाँ, परफेक्ट। हाँ, ये जो सारी टेक्निक है उसका ये लास्ट स्टेप है कि आपने रीचैनलाइज किया, अभी रीगेन करो।
हाँ जी।
रीगेन मतलब कि पुनः प्राप्त करना।
ओके।
हाँ, और सरल शब्दों में तो यही है कि पहले तो मैं था ही, जैसे बीमारी हुई इससे पहले तो मुझे स्नान करने में 10 मिनट ही लगते थे।
जी। हुँ, हुँ, हुँ।
ये बीमारी हुई इससे पहले एक ही बार पैसे गिनती करके मैं दे देता था, है ना, ऐसा जो भी था।
करेक्ट।
तो वैसा ही मुझे बनना है। ये कोई पूर्व जन्म की बात भी नहीं है।
ओह! करेक्ट।
जैसे ना भी ज्ञान में कहते हैं कि भी तुम सतयुग में देवता थे, तो कहते हैं अरे तो समझ में नहीं आता है कि मुझे रियलाइज नहीं होता है, परंतु यहाँ पर तो तुम ही थे 4 साल पहले कि जो ये कुछ भी नहीं करते थे, है ना, तो उसी को तुम्हें रीगेन करना है ऐसे।
<laughs> ट्रू। जी, जी, जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
है ना?
बेसिकली अपनी जो मेमोरी है, उसे रिकॉल करना है।
रिकॉल भी करना है और वो स्टेट को वापस प्राप्त करना है, है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल।
कि भी मैं ऐसा था ही।
जी।
जैसे कुछ होता है ना कि इसमें कि भी बचपन में तुम्हारी फर्स्ट रैंक आती थी, फिर से आ सकती है, कि भी बीच में तुमने नहीं किया।
बिल्कुल।
तो ऐसे ही कि मैं तो वैसे नॉर्मल था, अभी भी मैं बन सकता हूँ। और एब्सोल्युटली ऑल्दो आज भी ना साइकेट्री में इतना मानते नहीं, हमको सिखाया भी ये गया कि भी हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं होते, लेकिन होते।
जी। अच्छा।
अभी हम कितनी एफर्ट करते हैं ना उस पर है।
हुँ।
एक तो मरीज कितनी एफर्ट करता है और डॉक्टर कितनी एफर्ट करता है, दोनों पर उसका आधार है कि वो पेशेंट कितना हंड्रेड परसेंट ठीक हो सकता है। मैंने आगे भी कहा है, मनोचिकित्सा में सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि जो अच्छे हो जाते हैं ना, किसको बोलते नहीं कि मैं अच्छा हो गया, है ना, क्योंकि उसके पीछे वो स्टिग्मा है एक, है ना।
हुँ, ट्रू। करेक्ट।
कुछ कुछ लोग बोलते हैं, कई लोग भी नहीं, कई बार भी हम बताते हैं कि भी आप कहो तो कहते नहीं, हम अपना नाम भी बोलेंगे कि भी हम अच्छे हो गए ऐसे।
बिल्कुल। हुँ। बिल्कुल, इससे दूस
परंतु बहुत कम है, सौ में एक दो परसेंट ही है कि जो खुल करके बताएंगे कि हम अच्छे हो गए।
जी।
तो एक तो ये बात, और मतलब वो उसको रिगेन करना है ना।
जी। डॉक्टर साहब अ, जितना मुझे इसके बारे में समझ आ रहा है, ये ओसीडी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल टेक्निक्स हैं, जिससे हम ओसीडी से बाहर निकल सकते हैं।
हम्म,
पर डॉक्टर साहब अ, पता कैसे चले कि मैं मुझे ये बीमारी है? ख़ास करके जब भी सामने वाला व्यक्ति देखे आपको, जैसे आप सपोज़ मेरे नेबर हैं, वो मुझे नोटिस कर रहे हैं कि ये हर वक़्त रिपिटेटिवली एक ही कार्य कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो एनालाइज़ कैसे करें कि सामने वाले व्यक्ति को ये बीमारी है? ये पता कैसे चले?
जैसे इसमें ना अधिकतर तो पेशेंट खुद बोलते हैं,
अच्छा, उनको खुद को ही रियलाइज़ेशन रहती है।
हाँ, कि भी मैं ये ज्यादा ही कर रहा हूँ, और दूसरे तो बोलते ही है।
ओके। करेक्ट।
फॉर एग्जाम्पल कि ओसीडी का एक बहुत बड़ा ये इश्यू होता है कि जो उनको सफाई का बहुत होता है ना, कि भी घर में आए है ना, तुरंत बोलेंगे शूज को वहां उतारो, वॉशरूम में जाओ, समझो वो सोफे पे बैठ गए तो पूरा सोफा धुलाई होगा कि तुम कहीं बाहर आए गंदा हो गया है, अभी सोफा को धुलाई करेंगे।
हाँ जी। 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 <chuckles> ओके।
तो बच्चे भी या तो परिवार के सदस्य भी बड़े डिस्टर्ब होते कि क्या कर रहे हो कि
करेक्ट। हालाँकि अ, मैं मतलब थोड़ा-सा इस पे कॉन्ट्रडिक्ट करना चाहूँगी। जैसे अभी अ, बहुत बहुत फ़नी लगेगा ये सुनने के लिए पर सपोज़ मेरी मम्मी है, ख़ास करके जो घर की गृहिणियाँ होती हैं, उनकी ये आदत ही होती है कि घर को साफ़ रखना है, किसी भी चीज़ को सस मतलब स्व सही तरीके से रखना है, कोई भी चीज़ गंदी नहीं होनी चाहिए, स्वच्छ होनी चाहिए।
हाँ, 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 हम्म, हम्म, हम्म,
तो एक्सट्रीम में कोई व्यक्ति ये कर रहा है, उससे पता चलता है क्योंकि अग सफाई तो सभी चाहते हैं, तो ओसीडी जो जिसको बीमारी है, वो पता कैसे चले?
हाँ, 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 बिल्कुल। हाँ, सफाई तो अच्छी होनी चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल कि आपके मदर है, घर को एकदम साफ रखते हैं ना, कि भई सब गए तो सोफ़ा को भी साफ कर दिया, है ना, बेडशीट बदल दी, है नहीं अच्छे से सफाई कर दी।
हाँ जी। हाँ जी। जी।
लेकिन आपके फादर घर आएँगे, वो आए और सोफ़े पे बैठे, तो ऐसा नहीं बोलेगी कि अभी उठो इसकी धुलाई करूँगी।
ओह!
वो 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 नहीं बोलेगी।
<laughs> अच्छा, सिर्फ़ बैठने से ही खराब हो गया, ओके।
<chuckles> हाँ, हाँ, नहीं मतलब वो ओसीडी वाला ऐसा बोलेगा कि अभी तुम आए, निकालो सीधा वॉशरूम में जाओ, ये सब कपड़े निकालो, नए कपड़े पहनो, तभी तुम सोफ़े पे बैठ सकते हो।
हुँ।
नहीं तो तुम बाहर से आए हो, तुम्हारे कपड़े गंदे हो गए, अभी सोफ़ा भी गंदा हो गया।
ओके। जी।
अगर गलती से भी बैठ गए तो भी सोफ़े की धुलाई होगी, या बेड पे बैठ गए तो बेडशीट बदल जाएगी।
ओके। जी।
हाँ, वो पता चलता है कि एक्सट्रीम है, है ना?
बिल्कुल।
बच्चे डिस्टर्ब होते ज़्यादा तो।
जी।
कई बार है ना कि भी स्पाउस है, पति या पत्नी, वो चला भी लेते हैं कि चलो ठीक है कि भी इसको है। लेकिन जो नौजवान है, बच्चे हैं, एडोलेसेंट्स है, वो बड़े डिस्टर्ब होते हैं कि क्या है?
हुँ। क्योंकि कहीं न कहीं इम्पेशंस होता है उनके अंदर में।
नहीं, नहीं, वो भी बार-बार हाथ धुला रहे हो।
करेक्ट।
कि ऐसा भी होता है कि भी सब्जी लाए ना, सब्जी की भी धुलाई होगी, वो फ्रिज में जाने से पहले।
ओह! हुँ।
फ्रिज में रखेंगे, उससे पहले सब्जी की धुलाई होगी। वो जो प्ला-, कुछ प्लास्टिक में लाए तो उसको फेंकेंगे पहले, तो वो पता चल जाता है।
जी। जी। बिल्कुल डॉक्टर साहब।
हम्म, और कई बार ऐसा हुआ है, अभी मेरे एक पेशेंट आए थे, उनके हस्बैंड तो जज है,
जी।
वो बोलते कि नहीं नहीं हमको तो कोई तकलीफ नहीं, तुम क्यों आई? दो तीन बार वो आई, फिर वो खुद भी आए, फिर बोले कि क्या तुमको तकलीफ है, क्यों जाती हो काउंसलिंग के लिए?
हुँ, हुँ, हुँ।
तो उसने कहा आप लोग भी तो मुझे थो-, बोलते हो ना कि मैं ज्यादा कर रही हूँ, है ना?
करेक्ट।
तो कुछ कुछ लोग एक्सेप्ट करते हैं इसको। जी जी।
बिल्कुल डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब अ, जितना अ, ये पूरा अगर हम सारांश में लेकर के आए, क्योंकि पिछले एपिसोड में भी हमने इसका हाफ श्रृंखला ली थी और अभी आगे का कंटिन्यू कर रहे हैं, तो अगर आप सिर्फ अ, एक संक्षेप में बता दें कि ये 5 टेक्निक्स जो है वो किस प्रकार हैं?
डिस्क, हाँ, पार्ट। हम्म। हाँ, मतलब वो एक ही टेक्निक है, उसके स्टेप्स है, वो जो सारे स्टेप्स है, है ना, वो स्टेप्स ऐसे है कि एक तो है रिकॉग्नाइज, अर्थात कि उसको समझो, नहीं ये रिकॉग्नाइज करो, आपने कहा ना कि सजग हो जाओ, जागृत हो जाओ कि मुझे यह तकलीफ है, ऐसा नहीं समझो कि नॉर्मल है।
हाँ जी। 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 जी।
फिर दूसरा है कि वो जो सारा है उसको रीएवेल्युएट करो कि भी ये क्यों हुआ मुझे, कि जैसे कहीं से भी एंजाइटी शुरू हुई कि जिसने ओसीडी का रूप ले लिया अभी, है ना, कि भी कुछ हुआ, मैं टेंशन में था, कहीं नर्वस था, लाइफ में कुछ टें-, मेरे प्रॉब्लम्स थे और ये कुछ बात हुई और फिर वो बढ़ते बढ़ते मेरा इतना बहुत ज़्यादा ही हो गया, है ना।
ओके। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
ऐसे उसको पूरा रीएवेल्युएट करो, है ना, आपका जो प्रॉब्लम है वो।
जी।
फिर कहेंगे री एट्रीब्यूट, कि उसका जो दोष है वो केमिकल्स को दो, उसका दोष है वो आपके ब्रेन के जो पार्ट्स बरोबर फंक्शन नहीं कर रहे हैं, एक ही मेरा हार्डवेयर है ना वो काम नहीं कर रहा है ठीक से, उसको दोष दो कि वो हार्डवेयर को मुझे ठीक करना है ना, अभी मेरा सॉफ्टवेयर तो ठीक है, ऐसे।
ओके। करेक्ट। हुँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो रीएट्रीब्यूट। फिर चौथा है रीचैनलाइज।
हुँ।
अब यहाँ कुछ काम करना है। ऐसे ओवरऑल हमने जो टेक्निक डेवलप की उसका थोड़ा विस्तार किया ताकि ना लोग कर पाए।
हुँ।
एक जो सिंपल आप नेट में भी देखेंगे तो इसको ये कहा गया है कि एक्सपोजर रिस्पॉन्स प्रिवेंशन टेक्निक, कि उसको आप एक्सपोज करो, जो भी है करो, और फिर रिस्पॉन्स करो नहीं वैसा। भी हाथ को धो नहीं, समझो हाथ को टच करो लेकिन अभी धो नहीं उसको, है ना, तो प्रिवेंट।
जी।
लेकिन अभी यहाँ पर जो रीचैनलाइज करना ना और इजी है कि आपने सब समझा और फिर अभी मुझे हाथ धोने का मन हो रहा है तो मैं जबरदस्ती बैठूंगा ना तो मुश्किल है।
जी। हुँ।
एक ग्रुप थेरापी भी होती है कि जिसमें सारे ओसीडी के पेशेंट्स को इकट्ठा करते हैं कि भी 10-15 पेशेंट को इकट्ठा कर लिया और फिर उनको करने नहीं देंगे जबरदस्ती कि तुमको हाथ धोने नहीं देंगे, तो वो थोड़ा सा ना उनके ऊपर प्रेशर आता है, सप्रेस कर रहे हैं।
ओके। ओके। हुँ।
तो रीचैनलाइज में हम ये बोलते हैं कि आप है ना अभी हाथ धोने का मन हो रहा है, चलो मुझे लग रहा है मेरे हाथ गंदे, हाथ मुझे धोने, परंतु वो मुझे नहीं धो, मैं क्या करूं, समझो म्यूजिक सुनूं, मैं डांस करूं, है ना, मैं कोई अच्छा वीडियो देखने लगूं, मैं अपने जीवन के बारे में सोचने लगूं, मैं किसी को फोन करूं, अच्छी बातें करूं उनके साथ, नहीं मेरे बचपन के कुछ फोटोज देखने लगूं कि ना this are all rechannelizing in different meditation करूं।
हुँ। करेक्ट। जी। हाँ जी। हाँ जी। करेक्ट। तो ये है रीचैनलाइज़िंग और लास्ट करेक्ट।
और, और लास्ट है रीगेन, वो फाइनल है कि भी अभी मैंने वो फाइनल स्टेज को प्राप्त कर लिया, I am 100% जैसा आज से 4 साल था पहले वैसा ही हो गया।
जी। बहुत अच्छा।
हाँ।
डॉक्टर साहब आज हमने बहुत सारी बातें जानी जिसमें मुझे सबसे अ, इंटरेस्टिंग बात ये लगी कि अगर ओसीडी किसी व्यक्ति को है, तो सबसे पहले तो उसे डिटेक्ट करने की ज़रूरत है, उसे एनालाइज़ करने की ज़रूरत है और फिर कोई ना कोई तरीके से टेक्निक्स को जानने के लिए डॉक्टर के पास जाएँ, बिल्कुल भी कतराएँ नहीं क्योंकि अ, डॉक्टर्स जो हैं वो आपको ट्रीट ही करेंगे, आपको बेटर ही करेंगे और उस बीमारी से आपको बाहर निकाल देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। निकालेंगे।
Thank you so much doctor साहब, thank you for coming in this show.
Thanks. Om Shanti.
Om Shanti. दोस्तों, आज हमने एक नई बीमारी के बारे में जाना जिसके बारे में आज तक हमने कभी सुना भी नहीं था शायद, जिसका नाम है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। हमने जाना कि किस तरह से हमें ये बीमारी होती है, कैसे इससे बाहर निकलना है और हमने कुछ टेक्निक्स भी जाने जिसके थ्रू हम इससे क्योर भी हो सकते हैं। अगर आपको या आपके आसपास किसी भी व्यक्ति को इस बीमारी की थोड़ी भी भनक पड़ रही है तो हमें सतर्क रहने की ज़रूरत है। अपने अंदर में इन टेक्निक्स को अगर आप अपनाएंगे तो आप इस बीमारी से बाहर भी निकल सकते हैं। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi Bane Aasaan. Omshanti.
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। Zindgi Bane Aasaan, Brahmakumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.